नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पे आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं सिविल इंजीनियर प्रीतिश। दोस्तों, आज हम 30 बाय 30 फीट घर का डिज़ाइन करेंगे। इसमें आज हम देखेंगे कितना रूम रहेगा, कितना पिलर रहेगा, घर बनाने के लिए दोस्तों कितना खर्चा पड़ेगा। दोस्तों पहले आप इसका डायरेक्शन अच्छे से देख लीजिए, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो इसका जो एंट्रेंस रहेगा दोस्तों नॉर्थ की तरफ से रहेगा, uttar mukhi ghar ka naksha. दोस्तों जैसे ही आप यहाँ से एंट्री करेंगे आपको पहले यहाँ पे बरामदा मिल जाएगा। दोस्तों इसका जो साइज़ रहेगा चार फीट दस इंच बाई दस फीट आपको एक शानदार बरामदा मिलेगा। बरामदा रखने का मतलब दोस्तों वजह यह है कि आपको लुक में वो अच्छा लगे और आपको बाहर शाम में बैठने के लिए भी दोस्तों बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो उससे आगे आप अगर जाएंगे, देखिए यहाँ पे आपको लिविंग रूम दिया गया है, आप इसको बैठक भी दोस्तों वेटिंग बोल सकते हैं। इसका जो साइज़ रहेगा आठ फीट बाय दस फीट। तो उसका आगे आप अगर जाएंगे, देखिए यहाँ पे आपको डाइनिंग मिल जाएगा, क्योंकि किचन आपका आप देख पा रहे हैं आपका पास में रखा गया है। तो डाइनिंग जो मिलेगा दोस्तों सात फीट एक इंच बाय सात फीट छः इंच का आप लोगों को यहाँ पे डाइनिंग मिलेगा। यहाँ पे देखिए छः आदमी आराम से बैठ के खाना खा सकते हैं। आप अगर चाहें तो यहाँ पे डाइनिंग टेबल आराम से दोस्तों लगा सकते हैं। तो उसके आगे आप अगर देखेंगे यहाँ पे आपको किचन दिया गया है आठ फीट बाय दस फीट का। दोस्तों वेंटिलेशन के लिए दोनों तरफ आपको विंडो दिया गया है ताकि क्रॉस वेंटिलेशन होगा और घर के जो महिला हैं दोस्तों उनको खाना बनाने में दोस्तों कुछ भी प्रकार का दोस्तों दिक्कत उनको नहीं होगा। और ये जो देख रहे हैं आप, ये दो फीट निकला हुआ स्लैब, जो कि स्लैब अभी सब दोस्तों बना रहे हैं और खाना बनाने में दोस्तों बहुत ही आसानी होता है। तो ये हो गया पूरी तरीके से किचन। और देखिए साउथ ईस्ट के तरफ से आप लोगों को रसोई घर दिया गया है वास्तु के मुताबिक। दोस्तों वहाँ से आप अगर राइट साइड देखेंगे, देखिए यहाँ पे आपको बेडरूम नंबर वन मिल जाएगा। इसका जो साइज़ रहेगा बारह फीट बाय बारह फीट छः इंच इसका साइज़ रहेगा। इसमें आप डबल बेड लगाने के अलावा आप अगर चाहें इंटीरियर का फर्नीचर वगैरह भी दोस्तों आराम से लगा सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। और वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक विंडो आप लोगों को दिया गया है। तो उससे ही आपको अटैच एक टॉयलेट मिलेगा, लैट बाथ आप इसको बोल सकते हैं। पाँच फीट बाय पाँच फीट दस इंच का आप लोगों को यहाँ पे एक टॉयलेट मिलेगा। यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए वेंटिलेटर दिया गया है दो फीट बाय दो फीट का। ठीक है दोस्तों, तो वहाँ से बगल में आप अगर देखेंगे आपको एक और बेडरूम दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा। इसका जो साइज़ रहेगा दस फीट बाय ग्यारह फीट छः इंच। इसमें भी आप डबल बेड लगाने के अलावा आप अगर चाहें इंटीरियर का फर्नीचर वगैरह भी दोस्तों लगा सकते हैं। आपको कहीं पे भी ये महसूस नहीं हुआ जगह की कमी का, आपको बिल्कुल भी दोस्तों ऐसा कुछ भी महसूस नहीं हुआ। तो यहाँ पे देखिए वेंटिलेशन के लिए विंडो दिया गया है। दोस्तों ये जो प्लान बनाया गया है दोस्तों ये चारों तरफ से खुला है, किसी भी प्रकार का घर चारों तरफ नहीं है दोस्तों, इसके वजह से चारों तरफ बाहर की तरफ आउटर का विंडो दोस्तों दिया गया है। तो इसका जो साइज़ रहेगा दस फीट बाय ग्यारह फीट छः इंच। और इसी बेडरूम से आप लोगों को अटैच एक टॉयलेट लैट बाथ दोस्तों मिल जाएगा। इसका जो साइज़ रहेगा पाँच फीट बाय पाँच फीट दस इंच। और इसका वेंटिलेशन के लिए देखिए यहाँ पे एक वेंटिलेटर दिया गया है दो फीट बाय दो फीट का। काफ़ी स्पेस, टॉयलेट का स्पेस पाँच फीट बाय पाँच फीट दस इंच जो स्पेस आपको मिलेगा, काफ़ी स्पेस मिलेगा दोस्तों। आपको यूज़ करने में कुछ भी तरीका का आपको प्रॉब्लम नहीं होगा।
तो ये हो गया bedroom number one, bedroom number two. तो यहाँ पे दोस्तों आप देखिए, आप लोगों को यहाँ पे सीढ़ी दिया गया, स्टेयरकेस आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा। आप इसे एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट लेके ऊपर जाएंगे। दोस्तों हमेशा आप कोशिश कीजिए क्लॉकवाइज मूवमेंट लेके ऊपर जाएं, लेकिन यहाँ पे जगह की कमी की वजह से दोस्तों इस तरीके से आपको एंटी क्लॉकवाइज ऊपर जाना पड़ेगा दोस्तों। दोस्तों 19 स्टेप में आप आराम से दोस्तों ऊपर पहुंच जाएंगे। दोस्तों देखिए यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो उसके नीचे स्टेयरकेस के नीचे आप लोगों को एक जगह मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे कॉमन टॉयलेट, कॉमन लैट बाथ आप लोगों को यहाँ पे दिया गया है। इसका साइज रहेगा चार फीट बाय छः फीट और यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए दोस्तों दो फीट बाय दो फीट का वेंटिलेटर दोस्तों दिया गया है। दोस्तों ये पूरा प्लान को आप थोड़ा ओवरलुक कीजिए। यहाँ पे देखिए जो भी इसमें बनाया गया है, डिज़ाइन किया गया है, दो बेडरूम यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है। दोस्तों आराम से इसमें थ्री बी एच के मतलब तीन बेडरूम आराम से डिज़ाइन हो पाएगा, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। आप अगर लिविंग रूम नहीं रखना चाहते तो आराम से आप लोगों को और एक बेडरूम मिल जाएगा। लेकिन ये जो बेडरूम इतना बड़ा बड़ा आप लोगों को मिल रहा है, दस फीट बाई ग्यारह फीट, बारह फीट बाई बारह फीट, इतना बड़ा बेडरूम आप लोगों को नहीं मिलेगा। अगर आपको मिलेगा तो वही दस फीट बाई दस फीट का या नौ फीट बाई ग्यारह फीट का इस तरह का आप लोगों को डायमेंशन मिलेगा, तब जाके आप थ्री बी एच के तीन बेडरूम यहाँ पे बना सकते हैं। दोस्तों ये हो गया पूरा टोटल हमारा प्लान। अभी दोस्तों मैं आप लोगों को पिलर का प्लेसमेंट में आप लोगों को बता देता हूँ कहाँ कहाँ पे आप लोगों को पिलर रहेगा और कितना पिलर दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा। देखिए पिलर अगर यहाँ पे प्लेसमेंट किया जाए तो यहाँ पे आप लोगों को एक पे दो, तीन, चार, यहाँ पे पाँच, छः, सात, दोस्तों आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। दोस्तों कुल मिला के यहाँ पे आप लोगों को बारह पिलर मिलेंगे। बारह पिलर में दोस्तों ये घर बन के पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। दोस्तों इसका जो एरिया हो रहा है आप लोगों को मिल रहा है, आप लोगों को ऑलरेडी दोस्तों पता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दोस्तों आप लोग आप लोगों को यहाँ पे जो एरिया मिल रहा है वो आप लोगों को मिल रहा है 900 स्क्वायर फीट आप लोगों को इसका एरिया मिल रहा है। तो दोस्तों देखिए आज के डेट में आप अगर इसमें घर बनाएंगे तो आप लोगों को कितना खर्चा पड़ेगा। दोस्तों खर्चा भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आप लोगों को कितना खर्चा पड़ेगा। आप लोग देखिए ग्यारह लाख ग्यारह लाख से आप लोगों को इसमें पड़ जाएगा बारह लाख। ठीक है दोस्तों, ग्यारह लाख से बारह लाख रुपए में दोस्तों ये घर बन के पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। तीस फीट बाय तीस फीट नौ सौ स्क्वायर फीट। दोस्तों ये था आज का हमारा नक्शा। आप लोगों को कैसा लगा आप थोड़ा अच्छे से फिर से देख लीजिए दोस्तों। आप लोगों को कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। चैनल पे आप अगर नहीं हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ bell icon को जरूर प्रेस कीजिए। दोस्तों नीचे आप लोगों को सब्सक्राइब दिख रहा होगा रेड कलर में, उसको प्रेस कीजिए। उसको प्रेस करने के बाद आपको bell icon को प्रेस करना है, उसके बाद आपको ऑल पे प्रेस करना है ताकि हमारा जितना भी दोस्तों वीडियो का नोटिफिकेशन आएगा आप लोगों को तुरंत ही ऊपर सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को मिल जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।